पंप डाउन करने के बाद यानी कि गैस स्टोर करने के बाद अगर सर्विस वाल्व ख़राब हो तो क्या होगा, तो क्या हम गैस को स्टोर कर सकते हैं? तो इसी टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं। छोटा सा वीडियो होने वाला है, छोटी सी जानकारी देने वाला हूँ। तो अगर आप पंप डाउन करते हैं, अगर उसका सर्विस वाल्व ख़राब है, यानी कि गैस लॉक करते हैं लॉक नहीं होता, यानी कि उसका वाल जो है ना, वाल की जो हम टाइट करते हैं, अगर वो ख़राब है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर कैसे हम गैस को स्टोर कर सकते हैं। तो इसी टॉपिक पर हम बात करने वाले, छोटा सा वीडियो होने वाला है। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अभी से लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए हम बात करते हैं। तो जब हम गैस को स्टोर कर देते हैं तो गैस स्टोर करने का जो प्रोसेस होता है उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा कैसे गैस को स्टोर किया जाता है। इसी तरह का वीडियो मैं बना रखा हूं, तो जाइए देख लीजिए। तो गैस को स्टोर करने के बाद जब हम ये डिस्चार्ज लाइन, सक्शन लाइन को खोलते हैं ना, तो यहाँ पर एक्चुअली देखिए ये मैं खोल रहा हूँ तो ये हमारा गैस स्टोर हो चुका है और इस एसी का सर्विस वाल्व दोनों सही है, सक्शन लाइन और डिस्चार्ज लाइन दोनों सही है। मैं गैस को लॉक कर दिया हूँ। देखिए यहाँ पर खोलने के बाद गैस इसमें से बिल्कुल भी नहीं निकलेगा बाहर। अगर मानिए कि आपका सर्विस वाल्व ख़राब है तो यहाँ पर क्या होगा, सक्शन या डिस्चार्ज कोई भी अगर सर्विस वाल्व ख़राब है तो आप गैस स्टोर नहीं कर सकते, कोई सवाल ही नहीं है गैस स्टोर करने का। तो आप उसको पूरा गैस आपको बाहर निकालना पड़ेगा और दूसरी जगह इंस्टॉल करने से पहले आपको सर्विस वाल्व चेंज करना पड़ेगा। सर्विस वाल्व क्या है, जहाँ पर फ्लेयर नट हमारा जुड़ा है ना, जहाँ से मैं खोल रहा हूँ, इसी को कहते हैं सर्विस वाल्व। एक सक्शन लाइन का सर्विस वाल्व होता है, एक डिस्चार्ज लाइन का सर्विस वाल्व होता है। तो हमने डिस्चार्ज लाइन खोल दिया, उसमें से गैस बिल्कुल भी नहीं निकल रहा है। सक्शन लाइन को भी हमने खोल दिया, अब देखिए यहाँ से भी गैस नहीं निकल रहा है, यानी कि हमारा गैस आउटडोर सिस्टम में स्टोर हो चुका है। तो इसी तरह से स्टोर कर सकते हैं। अगर सर्विस वाल्व ख़राब है, एलकी से टाइट करने के बाद अगर फिर भी गैस निकल रहा है सक्शन लाइन से, डिस्चार्ज लाइन से, तो आप इस इसको गैस स्टोर नहीं कर सकते हैं, आपको पूरा गैस रिलीज करना पड़ेगा। और दूसरी जगह इंस्टॉल करने से पहले आप ध्यान रखें, हमेशा सर्विस वाल्व आपका सही होना चाहिए, तभी आप एसी को कभी भी गैस स्टोर कर सकते हैं और कहीं भी दूसरी जगह पे इंस्टॉल करके गैस को रिलीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से अगर गैस सर्विस वाल्व ख़राब होगा तो डिस्चार्ज लाइन और सक्शन लाइन से फेंकने लगेगा गैस, गैस नहीं रुकेगा। तो इस तरह का सर्विस वाल्व आपको चेंज करना पड़ेगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए कि गैस को स्टोर कैसे किया जाता है। मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूँ, यहाँ पर मैं ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ। थोड़ा सा आपको सिर्फ एक्सप्लेन करना था कि सर्विस वाल्व ख़राब होता है तो क्या होता है। तो गैस को स्टोर करने के लिए आपका एसी स्टार्ट होना चाहिए, ऑन होना चाहिए एसी, यानी कि कंप्रेसर रन करना चाहिए। तो सबसे पहले हम डिस्चार्ज लाइन को बंद करते हैं। तो डिस्चार्ज लाइन जब हम बंद कर देते हैं तो फेंकना बंद कर देता है गैस, और सक्शन लाइन जो मोटा पाइप है ना, वहाँ से सारा गैस खींच लेता है और खींच लेता है। तो उसके बाद हम पहले डिस्चार्ज लाइन को बंद करते हैं सर्विस वाल्व को, उसके बाद एलकी से, उसके बाद सक्शन लाइन को हम बंद कर देते हैं। बंद करने के बाद एसी को बंद करेंगे कंप्रेसर को, तो सारा गैस आउटडोर सिस्टम में खींच लेगा। तो इसी तरह से हम गैस को स्टोर करते हैं। अगर वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही यूजफुल वीडियो देखने के लिए।